बिहार में सरक दुरुगटना में घायलों की मदद करने वाले वैक्तियों को अब 10,000 रुपए की पुरुषकार रासी दी जाएगी। निती सरकार ने इस रासी को बढ़ा कर दुगना कर दिया है। पडिवहन मंत्री सीला कुमारी ने बिधवार को बिहार सरक सुरक्षा परिशत की बैटिक में यह एहलान किया। अभी किसी घायल के मदद करने पर सरकार 5,000 रुपए का पुरुषकार देती थी। लेकिन अब यह पुरुषकार 10,000 रुपए का होगा। पडिवहन मंत्री ने कहा कि सरक दुरुगटना में खायलों को समय पर उपचार के लिए स्पताल पहुँचा दिया जाए। तो काफी हद तक उनकी जान बचाई जा सकती है। आवशकता है कि लोग खायलों की मदद के लिए आगी आए। मुख्य सचीवाले इस्तित सवागार में आजित बैठक में शरक सुरक्षा के लिए बिहार सरक सुरक्षा पडिशाद एवं विवन विभागों, ग्री विभाग, पडिवहन, पत्निर्मान, ग्रामीन कारे, नह आई, आई, स्वास्त, नगर एवं आवास, सिक्षा किये जा रहे काडियों की समीक्षा की गई, बैठक में पडिवहन सचीव पंकच कुमार पाल ने बताया कि अब तक कुल 999 गुड समे रीटन को 15 अगस्त और 26 जन्वरी सहित त्विविन अपसरों पर सम्मानित किया गया है, मौके पर राज्य पडिवहन, आयुक्त भी, कृ गुड जी, गृविभाग के विशिश सचीव केस अनुपम सहित कई विभागों के प्रतिनीधी सामिल रहे, बडिवहन मंत्री ने एनचे आई के प्रदादी काड़ी को कहा कि बसावट वाले चीत्रों सी गुजडने वाले एनच की किनारी सुराख्छात में गृइल लगा आई जाए, वहीं पडिवहन सचीव ने बताया कि सरक दुरगटना के फलस्वरूप मिर्तकों की संख्या में कमी लाई जा सके, इसके लिए बिहार सरक सुरक्षा पड़ी से द्वारा विभिन स्टेक होल्डर विभागों कोई सहयोग से काड़े किया जा रहे हैं, जाग के लिए प्रचार प्रशार भी किया जा रहा है, तेरो रिपोर्ट न्यूस पियार लाइब पटना कि सिर्फे बंदा रहे हैं, जाग रहे हैं, जाग छोब प्रचार विभागों कोई से देटर प्रचार विभागों कोई से रहे हैं, जाग लुझाओ। झाल झाल